स्कूल गोईंग चिल्डन होते हैं उनको भी फसा आ जाता है और जो बड़े पैसे पे कर सकते हैं उनको भी जो है यह प्रलोभन देके यह डिमांड पे डिमेंड करता है इसकी कितने वैदियों होगे है तो यह इस कड़ी में यह जो बड़े लेवल के यह जो है पुलिस के दिवारा जो ड्रग पेडलर्स हैं उनके विरुड पारवाई की गई है इसमें रामप्रिश्णी नगर खाना अंतरगत नंदराल छप्रा में गुप शुष्णा के अधार पर चिनित करके जो है चापे मार देखे राजधानी पटना में नशे की कारूबारियों को जो एक बड़ा कारूबारी और बड़ा कैच पटना पुलिस के लिए है देखे पटना रामकृष्णनगर इलाके में दिवाली के पहले बड़ा तसकर अब बिहार पुलिस के हत्ते चर चुका है देखे नशे की क्टना पुलिस न गिर्फतार किया है वहीं आपको बताएं कि साथ किलो से जयादा बढना पुलिस न बढधा मत किया है साथी साथ एक कठा भी पुलिस केнеव इस disappointment कि यह जो है पुलिस के द्वारा जो ड्रग पेडलर्स हैं उनके विरूर कारवाइट हो गई है इसमें राम्टिश्न नगर खाना अंतरगत नंदराल छपरा में गुक्सुष्णा के अधार पर चिनित करके जो है चापेमारी की गई उसी चापेमारी के करब में जो है दो विक्त सेवन पुडिया एक देशी कट्टा है और इनके पास से विदेशी शराब की जो पैक्स हैं वो जिसकी कुल मातरा 2.7 लिटर है यह टोटल खेप नशे की और ड्रग्स की और देशी कट्टे की ब्रामत की गई है इस पुरी चापेमारी के करब में दो कांट दर्ज किये गया है 744 बटा 23 और 745 बटा 23 यह पूरी कारवाई जो है नंदराल चप्रा एरिया में की गई है और थाना है थाना राम पिश्ण नगर जो अभ्युक्त जिनको पकड़ा गया है ग्रतार किया गया है उनका नाम है मनोज कुमार इसकी उमर 20 साल है यह नंदराल चप्रा रहने वा है इसके इलावा जो है कुछ और अन्य लोगों को चिनिक इसमें किया गया है और इस पूरे धंदे को जिस और्गनाइज टाइप से यह कर रहे थे उन्हों को पहचान करके छापे मारी की जा रही है और पुलिस जो है वेरबाउट्स भी जो है तो आगे भी जो है इसमें का अनुसंद्धान का बाठ है पहले भी एक पूर्व में तीन-चार ऐसे हम सिल्षलेवार जो है इसका उद्वेधन के हैं एंड़ीएस की सीज़ का यह सोर्स है वो अलग-अलग सोर्स हैं यह उसी की गड़ी में जो है यह उद्वेधन उसका और यह जबती होई है पट्टे क करने के लिए उसका इस्तेमाल करते हैं यह कहां कहां और किस पर्पस से यूज किया है यह कहां से लिया है वह उस पर भी अनुसंदान हम लोग कर रहे हैं पर्सा में रामकिष्णा नहाने गान्या की बरामा देगी विए हम लोग यह लगातार फिफ्थ हमारा यह इसमें बड़ी खेप पकड़ी गई है इसमें हम लोग कॉंटिनियूसली जो हमको डिज मिल रहा है यहां सुचना भी मिल रही है उसको ड्वल करके हम लोग अपना क में करते है कि यह को अनुया गास है जसे को जयसे पहले कहा तो एक केसं को लीड में नेके आगे-गे अनुसंधान की अगे है उसक्या जो गांजा है यह साथ लगबग 8 kg 7.7 kg गांजा है जो रेट्स हैं यह डिमेंड करता है इसकी डिमांड के उपर जो करन्ट डिमांड है वो चुकि जैसे जैसे इनकी डिमांड बढ़ती है जैसे तोहरों का सीजन आ रहा है यहां इनका जो जुवा खेलते हैं लोग यहां अन् स्मैक की कीमत जो है जो पूडिया है वो अलग-अलग रेट पे बिखती है इसमें टार्गेट्स जो है जैसे मैंने पहले भी बताया था कि लोकल जो स्कूल गोइंग चिल्डरन होते हैं उनको भी फसा जाता है और जो बड़े जो पैसे पे कर सकते हैं उनको भी जो है यह प तो आपने सुना के किस तरीके से पटना पुलिस ने इन लोगों को धर दबोचा है और एक बड़ा तसकर माना जा रहा है पटना पुलिस के लिए देखे इन लोगों का एक बड़ा सिंडिकेट पूरे पटना में काम कर रहा था उसी के बीच पटना पुलिस को सूचना मिलत और एक के बाद एक कर ये तसकर अब फीतर चले जाते बढ़ाल इसकोन रिस्क नहीं है अगर आप तक लाइव शीटिस को सब्सक्राइब नहीं किया है जल से लाइव शीटिस को सब्सक्राइब लेगा धन्यबाद